नमस्ते दोस्तों, रहस्यम ये ग्यान चैनल में आपका स्वागत है बाबा वीर बुला की प्रत्यक्ष दर्शन साध्रा दोस्तों, शक्ति तो सभी देवी देवताओं में है पर उन्तु इस वीर की शक्ति ही गजब की है जहां अपनी बात पर रुष्ट होकर अड़ जाए तो फिर बड़े से बड़े देवी और देवताओं इनके सामने हाथ जोडते नजर आते हैं फिर चाहे मा काली ही सामने क्यों नहों पुत्र भैरव के आगे उनकी मा काली की भी नहीं चलते है क्योंकि भैरव हुकुम मानते हैं तो सिर्फ सदाश्यो महाकाल का इसके अलावा किसी का नहीं फिर चाहे आदि शक्ति ही क्यों नहों ठीक उसी तरह बाबा बुला कि किसी अन्य के घर में प्रविश करने पर उस घर की सारी शक्तियां खुद घर का कोना पकड़ लेती हैं उस अशांत रूप में भी मानते हैं तो सिर्फ देवी की बात क्योंकि हर देवी के स्थाम पर कहीं खुलकर तो कहीं गुप्त रूप से भैरव अगवानी है और भैरव बाबा सभी देवियों के लाल माने गए हैं इसलिए इस वीर की बैट सभी देवियों के पास है सभी देवियों का ये वीर बुला की जिसे चाहे उसे मना ले जिसका चाहे उसका हो जाएं बाबा स्री वीर बुला की कोई और नहीं स्वयम बाबा महाकाल भैरवनात है जो कलियूग में मसान भैरव की छवी के साथ बुला की मसान के नाम से अउतरित हुए हैं बाबा बुला की बहुत ही पवित्र शक्ति है मालिक है इनकी छवी कुछ गंदे साथकोंने गंदी कर दी है बाबा बुलाकी को प्रसंद करके कुछ मूर्खत आंत्रिक मासुन लोगों पर पैसा लेकर अध्याचार करते हैं जैसे पती-पत्नी में जगडा लगवाना, लड़कियों को वश्मे करवाना, फिर उच्छाटन करवाना, कोई भी बिमारी लगवा देना अपगात करवाना, घर में बंधन लगवाना, मोटापा बड़ा देना, शादी तुड़वा देना, इत्यादी बाबासरी के पहनावे और रूपरंग से देखो तो एक ऐसा बालक वीर जो रंग से काला, हाथ में सोटा, एक हाथ में मदिरा का पाल, पात्र, खपर और लाल लंगोट के साथ लंगोट धारी है और लड़ों के साथ मदिरा भोग जो स्वयम महाकाल भैरव की छवी दिखती है आप सभी ज्यानी, जन, खुद सोचो कि इस धर्ती पर खपर स्री महाकाल के बाद स्री आदिशक्ती, मा काली, मा चंडी और मा भवानी के बाद महाकाल भैरव के हाथ पर है बाद महाकाल भैरों के सिवा किसी अन्य देवी देवता के हाथ पर खपर नहीं है इस वीर की भक्ती नाथों की है और शक्ती नवनाथों की है जो कि भी साधक इस वीर की सिवा उजापाट सक्चे मन से निश्वार्थ वावसे करेगा ये वीर बाबा उस साधक को नवनाथों की सिवा में लगा देते हैं फिर ये इस साधक को भूत प्रेतों की सिवा में नहीं रहने देते हैं उस साधक को लेकर नवनाथों में और सिद्धियों में डट जाती हैं इस साधना में भी प्रकार के कार्य किये जाते हैं सिर्फ किसी का नुक्सान करने का इरादा मन से निकाल डाले ऐसी साधना प्राप्त होना बाबा श्री का कुरूपा प्रसाध ही समझे आज के समय में तांतरिकों ने शाबर मंत्रों से मासुम लोगों के जिंदगी से खेल खेलना शुरू कर दिया है क्योंकि वो जानते हैं जिस पर भी बुलाकी या मसानी चड़ा दिया जाए उसको वही तांतरिक बुलाकी चड़ा कर मुक्त कर सकते हैं मसानी का काट बाबा श्री ही है और उनका विद्या वही काट सकते हैं इस साधना से स्वयंग के कारियों के साथ साथ अन्य लोगों के भी कारी किये जा सकते हैं जिस पर बाबा श्री कृपा कर दें वो माला माल हो जाता है और ये बात उनके सभी भक्त बिना किसी किन्तू परंतु के मानते हैं इनके पूजा की सामगरी इस प्रकार है एक बुंदी का लडू एक बरफी दो पाल का पत्ते एक जाइफल एक सुपारी दो लोंग दो इलाइची ग्यारह बता से एक शराब की बोतल थोड़ा हनुमानी वाला पीला सिंदुर साथ हरी चुडियां थोड़े साबुत उड़त के दाने दही बड़ा उड़त का हो शरी बाबावीर बुलागी यंत्र ताविज और रक्षा कवच और लाल धागा इस साधना में किसी भी प्रकार का मास नहीं चड़ाना है क्योंकि यह पुर्ण रूपेन तामसिक साधना नहीं आए इस साधना का विधी इस प्रकार है नवनाथो को प्रणाम करके शनिवार से साधना प्रारम्ब करे और रक्षा कवच को लाल धागे में डालकर पहन ले साधना में धूब दीब कर पूजन सामगरी को सामने रखे एक लूटे में जन भरकर उसमें एक बताशा डाल दे और मिट्टी के कोरे सिकोरे में एक लड़ू दो वर्फी एक पांका पत्ता दही बड़ा बताशे रखे लड़ू के पास दो लोंग दो इलाजी और स्री बाबाविर बुला की यंत्र ताबिच को रखे और उस पर जल्नते फिरदूस नाम के इत्र का फाहा लगा दे उस पर आधा बोटल शराब चड़ाए बचा हुआ आधा बोटल शराब संभाल कर रखे मंत्र को बिना गिंती अनुमान से नब्वे मिनट तक जब करना है जब करते समय दुरुष्टी श्री बाबाविर बुला की यंत्र ताबिच पर हो जाप रात को दस बज कर तीस मिनट के बाद करना है ताकि बारा बजे के बाद ही जाप पुर्ण हो जाए जाप के उपरांद कपुर्ण जला कर देव को अगने रुपी जानकर दही बड़े का भोग जाएफल सुपारी पाच बता से एक पान का पत्ता और बचा हुआ अधावाटर शराब का भोग शराब लगाएं और उसके उपर से तीन बार हाथ में जल लेगाएं। अब पाच लोग का अपनी कोई भी मुनो कामना बोलते हुए चड़ाएं। मिट्टी के सिकोरे में कपुर पर भोग दी हुई सामगरी में थोड़ी शराब भी सिकोरे में डाल दें। फिर वह सिकोरा घर से बाहर कहीं आग के पोधे की जड़ में रख कर आएं। सिकोरा रखने के बाद कुछ उड़त के दाने मंत्र बोलते हुए आग के पोधेक पर फैकें। साधना काल में अत्यंत साधान रहे। साधना के दवरान शराब मचली किसी भी प्रकार के मीट का सेवन भूल के भी ना करे। साधना का मंत्र इस प्रकार है। ओ नमो आदेश गुर का या वीर बुला की मसाल तार का तरकस लोहे का तीर। खिचेगा वीर बुला की मसाल माता का चीर। लाल लड्डु लोंग सुपारी जिस पे चले वीर बुला की। मसाल शब्त साचा पिंड काचा चलो मंत्र इश्वरो आचा। मैंने बुलाया बाटे बाट आप आये उबाट बाट इसी समय वीर बुला की मसाल। प्रत्यक्ष हाजिर हो ना हो तो बहन बसंती की आल। अगर इतने पर भी हाजिर ना हो तो बहन बसंती का फाड लंग उटा। करे बहन बसंती से आराम करे चल चल वीर बुला की मसाल। हाजिर हो ना हो तो दो दुहाई उस्ताद कमाल का सयद। दिली के हजरत तक्त की आओ आओ वीर बुला की बसान मेरे समक्ष प्रत्यक्ष हो नहीं हो। उस्ताद कमाल खान सयद की भंगी की लात पड़े। इस मंत्र से बाबा स्री प्रत्यक्ष दर्शन दे सकते हैं। दोस्तों अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो। तो प्लीज सब्सक्राइब करें और लाइक करें। दल्यवाद दोस्तों।